एलो माई फ्रेंड्स नमस्कार मैं डॉक्टर विनोत कौशेक आप सभी के सामने दोबारे फिर लाइब आया हूँ फिस्टो थेरपी के फायदे के बारे में सभी को बताना ये हमारा में मोटू रहता है तो आज का टॉपिक जो हमारा है वो है फ्रोजन शूल्डर क्योंकि समय हमारे पास कम है बिमारी के बारे में थोड़ा सा आपको बताएंगे और ये खासकर प्रोग्राम है मरीजों के लिए हमारा फीजियो आपके घर एक सहरा फांड़िशन के अंदर हमने अपने क्लिनिक पर आप सभी को घर पर सुविधाएं अफोर्डेबल कॉस्टिंग के ऊपर बेस्ट सर्वेसिस देने के लिए स्टार्ट किया है इसके अंदर आप घर बैठे टीटमेंट भी कर सकते हैं जो पेचन्स नहीं आ सकते तो होमजिट्स के लिए हम अब टीम है जिसमें की 28 लोग अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं 18 फीजियो हैं बाकी 10 असिस्टन्स रहते हैं जो क्लिनिक पर और हर जगे हल्प करते हैं तो फ्रोजन शूल्डर पर हम आ जाते हैं पहले ही आपका समय ज्यादा बेस्ट नहीं करेंगे फ्रोजन शूल्डर कंधा जाम जो कंडिशन है इसमें क्या सिम्टम्स होते हैं मरीज को कैसे मालूम चले कि उनको फ्रोजन शूल्डर है या उनको कंधा जाम नॉमली कोई नह वजय से वह इंजिरीид के ध्यान नहीं देते पेट में काम करते रहते हैं और पेख में काम करने से शूल्डर अपने आपको रस्टिक करता है मोमेंटन नहीं की वज्जे से कंदा फिरू होना शुरू हु जाता है इसका इनिचल पता नहीं चलता हैוף और यही सोचते हैं कि हलका तो जटका लगा ठीक हो जाएगा काफी लोग इसको डाइपटिस से भी रिलेट करते हैं और डाइपटिक पेशेंट्स के लिए देखा गया है 60-70% लोगों को फ्रोजन शोल्डर हो ही जाता है रिजन यह कि डाइपटिक पेशेंट्स में जो हीलिंग प्रोसेस है वो स्लो होता है और अगर डाइपटिस कंड्रोल में नहीं है कंदे पे कोई जटका लगा जोर पड़ा तो उसके अंदर उस वज़े से प्राब्लम आ जाती है जैसे ही कंदे में जटका लगा डाइपटिस में हीलिंग स्लो है फेशन का कंदा रिकावर नहीं कर पा रहा पेन रिकावर नहीं करता है जो हमारा शोल्डर जोइंट है बोन दो हड़ियां उसके बीच में कैपसूल होता है इसका दुसरा नाम एडेसिव कैपसूलाइटिस हुए जो कैपसूल है जहां ना शुरडर मूव लूब करता है एक टकर Tक अनलए है बीच में गैप हेसी इस करलके बीच में चूरडर पे कैपसूल है और वह कैपसूल टाइट होना शुरु हुमें का बरीज कंदोन लों होकि ह करेगा क्या थेमिकार में बंथी आふふ स्फिय ल पाइयन करवट, कभी दाइए करवट कभी हाथ के नीचे तकिया लगाने की खोशिश करेगा, डेट जाएगा दर्द की वज़े से नीज टिस्टा व попроб जैसे होने लगे कंदे में की वज़े से तो आप समझ लेजिये कि आपको BROZER 부सकता है या है आपको फिजोधर्पिस के पास डॉक्टर के पास जाके जांच जरूर करवाने चाहिए यह आपका हुआ कंदे का चोट या करवट में सोने की वज़े से या किसी भी रिजन से पेन रात को अगर आपको नीद में दिखाता रही है दुसरा बाय चाहिए अगर कोई हलका था टच कर देया अचानक कोई जटका लग जाए कोई दर्वाजा कहीं पे टकरा जाए तो अनवेरेबल पेन होता है ऐस सहनिया दर्द होता है पेशन को दर्द स कि देहन नहीं होता है तो यह भी फ्रोजन शोल्डर का है इसके लावा रेस्ट्रिक्शन दो तो मुविंट जिसे कहेंगे कि हाथ कम उठना शुरू हो जाता है और ज़्याधा तर जो मुविंट्स सबसे ज्यादा है वो कम रेस्ट्रिक्ट होती है जैसे कि सामने से हाथ ठी करनी होती है पीछे हाथ ले जाने का जूत ज्यादा नहीं पड़ता है इंटर्नल रोटेशन का ज्यादा जूरूत नहीं पड़ता है जिस वज़े चे जो मुवमेंट कम है वो ज्यादा जाम होता है और इसी मुवमेंट के लिए आपको क्या करना है पहला काम है पेन को कम करना पैन को कम करने के लिए दैसे लिए हिटि नहीं आई प्रहक्स पिंग कि दूंदर को पया कासी है हुद आपका सटल हो कि रहता है आई सब्सक्राइब के अないका कि ति करें कर beginnen कोई भी आप एक्सराइज करते हैं या कंदा जाम को खोलेंगे तो माइक्रोट्रोमा दोते हैं किसी भी जाम को अगर खोला जाए अकडन को ब्रेक किया जाए ट्रोमा तो होगा अगर माइक्रोट्रोमा होगा तो इससे पेन होगा पेन को आप स्टेवलाइज करने के लिए क्य फाइदा होगा जरूर फाइदा हो सका अगर फिर भी आपको पब्लम लगती है नहीं बेटर हो पा रहे हैं तो आपके आज पास के जो फिजर पिस्टें उनसे मिलें तो सिंटम्स मैंने आपको बता दिया है इसमें पें मुवमेंट का लॉक होना रात को सोनी में दिक्कत आना ये सब सबसे ज्यादा सिंटम्स रहते हैं और इसको क्योर करने के लिए सिंपल जी बात है जतना आप मुवमेंट करेंगे उतना ही बेटर होगा आपको एक्सरसाइज करनी पड़ेगी पें थोड़ा सा टॉलेट करना पड़ेगा जैसे जैसे कंदा खुलेगा आपका पें क जाएगा जाएगा जैली एकसरसाइज आपको बताएंगे जैसे कोई भी वेट आप ले लीजिए आप लेजी का बंद लेजी का उसके तापको गलाइट्स करना है नहीं है जाएगी प्लाइट्स के लिए करते करेंगे फर्स्ट है पेंडलर मुवमेंट इसको बोलते हैं प पेंडलर मुवमेंट में फ्रीली हैंड मूव करेगा फ़ावर तो बैकवर्स इसको 50-20 ताइंगे ऐसी राइट लेफ्ट राइट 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 रेफ्ट रेजिए तरहें बाह अंदर राइट लेफ्ट एंड रोटेशन प्रीली वेट रहेगा ग्रेवटी रह कर सकते हैं घर पे किसी भी पानी की बॉटल को लेके उससे भी आपका हो जाए आपके जी के साथ सब्सक्राइट बदा दीजिए मैं यह आप कोई भी डंडा कोई भी रॉप लेकर एक्सेंशन पीछे वाले कुमेंट जो इंटर्न रोटेशन वह जाम है तो इसके लिए आप कर सकते हैं कि में प्रीज कर दिए हमारे साथ एक टीम मेंजर हमारे कि बर्माजी जो आज एक से सारी बता रहे हैं यह जो इतना ऊपर जाना है उसको पर लेगे जाए इसको तो तो नहीं हो था कि नेक्स तर्कित लिगा दीजिए में बता दीजिए चाहिए यह और जीजिए शोल्डर बीच में आपने सोचा कुछ समान है उसको रखा हुआ और जैए और इसको स्पीज करना है शोलडर को पूरा स्पीज शोल्डर बेड़ी लेगा यह थार्ड एक स्ट्राइज है आपकी प्रोजन शोल्डर के लिए इसको पंदरा से वीज बार करेंगे पंदरा से वीज बार यह प्रॉपर स्ट्रेक्स कीजिए एक दो तीन चार पाच बीला फिर कीजिए लिए नेक्स में इसको यह थारा बेंट बंचों के एक साइज के लिए उसके आप कर सकते हैं रोब से कर सकते हैं यह भी आपकी प्रोजन शोल्डर के लिए प्रोजन शोल्डर के लिए यह मूमन्ट आपने किया पूरा ओपर है कि इसको भी फिप्टीन टूंटी टाइम पंदरा से बीस बार जो भी एक से आपको बता रहे हैं पंदरा से बीस बार दिन में दो से तीन बार करना है आपको जिन में दो से तीन बार और एक्सराइज के बार आइस पेक लगाना ना भूलें अगला एक्सराइज यह आप धर पर दुपट्टे से कर सकते हैं चुन्नी से कर सकते हैं अब प्लीज रूडियेट कर जीए कि पीपीजिस जैसे कि टावल से आप अभी कमर को साफ करते हैं व अगर आपका लेफ्ट शॉल्डर जान है करिये उपर उपर करिये पूरा यह हाथ से कीचना इसको उपर करना है पूरा उपर दिखाए मुझे इसको पकड़ा दुपट्टे को यह हाथ और यह इसको सेकिंड है यह आपको ऊपर यह दिखिए ऊपर नीचे कि अभी अगर कंदा जान में इतना ही लेगा बस अगर आप यह भी नहीं कर पा रहे हैं तो सिरुफ हाथ को पीछे पकड़ सकते हैं कि पकड़ लें अपने आप से दूर कर दें हाथ को खुछ से दूर लेकर जाएं यह एक साइड इससे भी आपको बहर फायदा होता है इसक लेडर वाला अपने काफी बार सुना होगा दिवार के उपर अपने हाथ से अपर तक जाएं जहां तक जा सकते हैं कि उसके बाद नीचे कि यह सामने वाली मूव्मेंट है आपकी कंदा खुलने के लिए कि ऐसे ही साइड वाली मूव्मेंट को लॉख अगर है उसके लिए उपार फिर वाफिस यह मूव्मेंट रहेगा आपका दिवार के पास जाते रहें पिर वाफिस जब भी पेन बढ़ रहा है उसके बाद थोड़ा था जो पहले बताया था पेंडूलू मूव्मेंट आप क को बता रहे हैं आप स्विस्ट मॉल्स में भी कर सकते हैं तो नॉमल भी इसमें स्टेचिंग हो जाएगा यह भी शूल्डर के स्टेच के लिए है इसके बाद आपको कैप्सुल स्टेच बताएंगे कि नॉमल बैढ़े हैं हाथ यहां रखा है मैंने सिरफ बॉल को थोड़ा दागी कर दिया यह अराम से बैढ़ गया है यह स्टेच वाइन टू त्री फोर फाइव शेक्स सेवन एट नाइन टेन इसके बाद फिस्ट्रेच आप इसको एक हाद से भी कर तकते हैं स्टेच करने के लिए वापिस अगर आपको गुटनों में दर्द है गुटनों की परिशानी है तो आप इस पोजिशन में ना बैठे नामल बैठ के चोगड़ी पर भी कर सकते हैं नेट्ट यह स्ट्रेचिंग आथों की स्ट्रेचिंग स्ट्रेट में एक गलाइड मोबिलाइजिशन इस पोजिशन में राम से लेट जाए बस सामने देखना है शोल्डर पर लोड आएगा आपके पीछे की दरफ शोल्डर फोर्ट करेगा अपने आप आपके शोल्डर में गलाइड होगी मोबिलाइज होगा इससे बहुत जल्वी कंजा खुल करना है इसको पकड़ना है प्रॉपर तरीकेते होल्ड करिये कीजा पकड़ने इसको और इसके बार पूरा घूंग जाए कि अब आग विए इसको अगो फेंड नहीं करना है अधने करना है अधने करने पूरा सथे और फिस पॉसे शाइड की बीचे तरफ स्ट्रेच ए बैक साइड में स्ट्रेच ए पिसीधा खूंग जाने नीचे से अधिर रोटेट करें यह पोस्टेरियर गेप्सुलेर इसके आपका एंटीरे स्ट्रेच कर रहे हैं अल्बो श्रेट है जैसे मैंने किया बिल्कुल ये स्ट्रेच खंदा खुल गया अलका पर पेन आ रहा हैं जिए आपको जैब आज रिलाक्स पूरा भुमाओं दस पर बिना एक दो तीन चार पांच चार आट नो दस पर वापे ऐसे जो भी स्ट्रेट वालत किया था मैं ऐसे स्ट्रेच कर दिया ये पोस्टीरियर कैप्सुल स्ट्रेच हो गया आपका ये एक्सरसाइज हैं आपकी जो आप कर सकते हैं और ये जो अवेरनेस करने के लिए है कि फ्रोजन चोल्डर को कंदे जांग को आप कैसे पहचाने आजपास के डॉक्टर फिजोत्रेफिट से मिले और अगर आप घर पे एक्सराइज करेंगे ये सब इनसे भी अराम आएगा दो से तीन वार एक्सराइज करनी है और एक्सराइज के ब टीम मेनेजर हैं और रियली थैंक्स कौशिक फीजियो क्लिनिक और एक सारा फांडेशन की तरफ से जिसमें के हमाई ड़क्टर उदेव आदव साथ में एज़े पार्टनर है एक सारा में तो बहुत-बहुत थैंक्स हमसे जुड़ने के लिए और अगर आपको अच्छा